finance वाली reels देख करके इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दिया। अब पैसे बचे ही नहीं है मेरे पास। एक इन्फ्लुएंसर ने बोला कि लोन ले लो, डेट is good. अब पुलिस मेरे घर के बाहर खड़ी है, लोन नहीं भर पा रही हूँ मैं। क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर दिया था मैंने, सारे दोस्त बहुत खुश थे, बस पापा नाराज़ थे, उनकी ज़मीन बेच कर ही किया था। बिटकॉइन में पैसे डाल डाल कर मंदिर से कॉइन उठाने की नौबत आ गई है। दोस्तों, चार दिन की ज़िंदगी है और पाँच साल की ईएमआई बन गई है मेरी। पहले मैं सिर्फ गरीब थी, इंस्टाग्राम पे finance वाली reels देखने के बाद से मैं कर्जे में भी हूँ। कुछ reels देखी मैंने कि स्टॉक मार्केट में पैसे लगाने से बहुत फ़ायदा होता है, तो मैंने पैसे लगा दिए और फ़ायदा हो भी गया स्टॉक मार्केट वालों का। दोस्तों, पहले मेरे पास अपनी गाड़ी थी, finance वाली reels देख देख कर मैंने शेयर मार्केट में पैसे लगाए, अब मैं शेयरिंग की ओला से चलती हूँ। कुछ इन्फ्लुएंसर कहते हैं कि रियल एस्टेट में पैसे नहीं फंसाने चाहिए, बर्बाद होता है, तो मैंने घर बेच दिया पापा का। कोई रहने के लिए जगह हो तो बताना। एक finance इन्फ्लुएंसर ट्रेडिंग में पैसे लगाकर पैसे डबल करना सिखा रहा था, मैंने पैसे लगाए तो डबल हो गए उसके। टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस है, फिर उसने मुझे ब्लॉक कर दिया। दोस्तों, ट्रेडिंग में पैसे लगा लगा कर थ्रेडिंग के पैसे नहीं बचे मेरे पास। देखो मूछें आ रही हैं वीडियो में। अच्छा खासा जॉब करती थी, इन्फ्लुएंसर ने बोल बोल के पैशन फॉलो करो, पैशन फॉलो करो, अब पैशन के चलते राशन नहीं आ रहा है घर पे। finance वाली reels में लोग कह रहे हैं कि अगर मैं टाटा के शेयर्स खरीद लूँ या मैं टाटा की टी नहीं खरीद पा रही।